चंद्रशेखर ने किया mayawati जी के खिलाफ पार्टी बनाने का ऐलान। bhim army के चीफ chandrashekhar azad उर्फ रावण ने अब सक्रिय राजनीतिक में कदम रखने का फैसला कर लिया है। चंद्रशेखर ने ऐलान किया है कि वह अपनी एक अलग राजनीतिक पार्टी बनाएंगे। उन्होंने बताया है कि इसकी वजह है mayawati जी की बहुजन समाज पार्टी के समाजवाद में नागरिकता संशोधन बिल पर कोई रुख न लेने के बाद के कारण अपनी पार्टी बनाने का फैसला किया है, जिसके कारण चंद्रशेखर आजाद बसपा पे निशाना साधते नजर आएंगे। bhim army के नेता chandrashekhar azad ने गुरुवार को कहा कि वह दलितों को राजनीतिक विकल्प देंगे तथा युवाओं को उनसे जोड़ने की अपील भी की तथा उन्होंने ट्वीट भी किया, बसपा के दो संसद संविधान की लड़ाई छोड़कर भाग गए हैं और भाजपा सरकार की मदद का आधार बने हैं। उन्होंने न केवल दलित समाज के साथ बल्कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी तथा बसपा संस्थापक कांशीराम जी के साथ छल किया है। चंद्रशेखर के कई और ट्वीट हुए हैं जिनमें उन्होंने ये भी कहा है कि मैं chandrashekhar azad बहुजन समाज को आज नए राजनीतिक विकल्प देने की घोषणा करता हूं और समाज के लिए अपना जीवन समर्पित करने वाले ईमानदार, संघर्षशील और मिशन युवाओं से अपील करता हूं कि आकर नेतृत्व संभालें। अब दौलत वाले नहीं, काम करने वाले नेता बनेंगे। जय भीम। उन्होंने उनके लिए प्रेम भावना दिखाते हुए ये एक और ट्वीट किया है कि साथियों, आप लोगों ने जिस तरह मेरे प्रति प्रेम और पूर्ण विश्वास व्यक्त किया है उसके लिए मैं हमेशा लोगों का कर्जदार रहूंगा। मेरे लिए ये भावुक क्षण है। अब जब नया राजनीतिक विकल्प देने का फैसला कर दिया है तो पार्टी के नाम के लिए भी आप लोग ही सुझाव दें। इसी तरह के कई ट्वीट और भी किए गए हैं जिसमें chandrashekhar azad ने अपनी पार्टी का ऐलान करते हुए mayawati जी के खिलाफ एक जंगी ऐलान कर दिया है।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।